Hello friends and welcome to the exams made simple and स्वागत करते हैं आपका the Hindu newspaper analysis 28 October 2021 में। आज 28 October 2021 की न्यूज़ एनालिसिस देखेंगे। इससे पहले मैं आपको बता दूं कि Current Affairs का जो प्लान हम हर साल रिलीज करते हैं, इस साल हम उसको फिर से रिलीज कर रहे हैं। एंड इस बार जो रहेगा थोड़ा सा उसको स्पेशल बनाया जा रहा है। एंड Current Affairs इस बार Prelims plus Mains रहेगा, कंप्लीट आपका रहेगा। जैसे एक पीटी 365 प्रोग्राम था हमारा जिसमें हमने Current Affairs का केवल रिलीज करते, तब ये PT 365 plus Mains 365 रहेगा और ये पूरे साल चलेगा। मतलब कि इस साल ये नवंबर से शुरू होगा और अगले साल के जब तक आपका मेंस नहीं होता तब तक का पूरा कंटेंट कराया जाएगा। दो पार्ट में रहेगा पूरा। पहले आपका जब तक Prelims होता है तो पूरा Prelims के हिसाब से जो भी इंपॉर्टेंट है, स्टैटिक, बॉडीज, सारी रिपोर्ट्स, इकोनॉमिक सर्वे, वो सारी चीज़ें इसमें कराई जाएंगी। इसमें सब कुछ इंक्लूडेड है। इकोनॉमिक सर्वे के लिए अलग से कुछ नहीं करना आपको, वो भी इसके अंदर पढ़ाऊंगा और ये सारी चीज़ें। प्लस इसमें 5 टेस्ट भी मैंने इंक्लूड किए इस बार, जो Prelims के लिए मैं इसमें मतलब एक तरीके से आपको ओवरऑल Current Affairs में टेस्ट सीरीज भी मिल जाएगी। टेस्ट सीरीज जब 5 टेस्ट रहेंगे इसमें, ज़्यादा नहीं क्योंकि ये टेस्ट सीरीज नहीं है, ये Current Affairs का प्लान है। तो इसमें 5 आपके टेस्ट भी इंक्लूडेड रहेंगे, जो कि हम जैसे ही थोड़ा सा अपन जब जनवरी फरवरी वाले मोड में आएंगे, पढ़ पढ़ के थोड़ा सा ज़्यादा जानने लगेंगे, तो हम उसको दिखाएंगे आपको किस तरीके से Current Affairs के क्वेश्चन आएंगे, किस तरीके से उसमें स्टैटिक भी ऐड करूंगा मैं क्वेश्चंस में, ठीक है। तो बेसिक जैसा Current Affairs का प्लान रहता है वो रहेगा। प्लस इसमें जैसे ही आपका Prelims ओवर होता है तो हम तुरंत जंप करेंगे Mains 365 वाले प्लान में, जिसमें हम सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को मेंस पर्सपेक्टिव में, ऐसे राइटिंग भी इसी के अंदर इंक्लूड करेंगे, ये सारी चीजें रहेंगी। So if you want to be a part of this program, नीचे डिस्क्रिप्शन कमेंट में लिंक मैंने दे दी है, आप वहां से इसको देख सकते हैं, इसके बारे में पढ़ सकते हैं और इसमें अगर किसी को ज्वाइन करना है तो आप इसको ज्वाइन भी कर सकते हैं। So that will be the plan. Start करते हैं आज के the Hindu newspaper analysis में पहले सवालों के साथ जिनके जवाब आपको देने हैं। पहला सवाल है, operation blue freedom in news is related to which of the following. Operation blue freedom news में था तो ये आपको बताना है किससे रिलेटेड है। Options are India attempts to ensure freedom in the Indian Ocean, दूसरा है it is the code name of military operation carried out in 1984, तीसरा है to train the team of disabled people to scale Siachen glacier, या डी है to increase the production of fisheries in India. तो आपको बताना है कि ऑपरेशन ब्लू फ्रीडम इनमें से किससे रिलेटेड है। क्वेश्चन नंबर 2 है आपको ऑल इंडिया टाइगर का सेंसस जो होता है ना, ऑल इंडिया टाइगर सेंसस, उसके रिगार्डिंग कुछ स्टेटमेंट्स दिए हैं, आपको बताना है कौन से स्टेटमेंट सही है। पहला स्टेटमेंट कह रहा है it has been conducted once in 4 years, मतलब टाइगर सेंसस जो होता है वो 4 सालों में एक बार होता है, पहला स्टेटमेंट कह रहा है। दूसरा स्टेटमेंट कह रहा है Madhya Pradesh recorded the maximum number of tigers followed by Karnataka and Uttarakhand.
तीसरा स्टेटमेंट कह रहा है it is conducted by the National Tiger Conservation Authority in collaboration with the state departments. तो आपको बताना है कि कौन से स्टेटमेंट सही है, 1 and 2 only, 2 and 3 only, 1 and 3 only या 1 2 and 3। And question number 3 है the Thol lake wildlife sanctuary, Thol lake wildlife sanctuary कहाँ लोकेटेड है? Options are A Rajasthan, B Maharashtra, C Gujarat या D Himachal Pradesh. So these are the 3 questions for you today. एक एक करके मैं आपको आंसर बताऊंगा, लेकिन आप पॉज करके वीडियो अटेम्प्ट जरूर करना क्वेश्चंस को। मैंने पहले भी कहा है कि आप अगर क्वेश्चंस अटेम्प्ट करते रहेंगे तो आपकी ऑब्जेक्टिव सॉल्व करने की जो कैपेसिटी है वो इंक्रीज होगी, तो वो अपने को बनानी है। पहले सवाल का आंसर बता दूं तो ऑपरेशन ब्लू फ्रीडम मैंने पढ़ाया भी था आप लोगों को। सियाचिन के टाइम पे जब, अ, जो, अ, डिफरेंटली एबल्ड लोग थे उनको सियाचिन ग्लेशियर में चढ़ाने के लिए एक टीम बनाई गई थी, उसके रिगार्डिंग था, तो इसका आंसर हो जाएगा C. All India tiger census के रिगार्डिंग ये तीनों स्टेटमेंट सही हैं। ऑल इंडिया टाइगर सेंसस हर 4 साल में एक बार होता है, 2014 में हुआ, 2018 में हुआ, है ना। एंड ये जो करता है वो एनटीसीए करता है। इस बार मध्य प्रदेश में सबसे अधिक टाइगर्स आए थे, जिसके बाद कर्नाटका था और तीसरे नंबर पे उत्तराखंड का नाम नंबर था, ठीक है ना। तो ये सारे स्टेटमेंट सही हैं, 1 2 and 3 will be the answer for this. And तीसरा सवाल था थोल लेक वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के बारे में, तो उसका करेक्ट आंसर है C Gujarat. Thol lake wildlife sanctuary कहां पर है? सी गुजरात में लोकेटेड है। तो I hope you got clarity regarding these 3 questions, आपको कुछ समझ में आया होगा, कुछ सीखने को मिला होगा। ये क्वेश्चंस आप अपने नोट्स में ऐड कर लीजिएगा। आगे मूव करते हैं न्यूज एनालिसिस पार्ट में। पहली जो न्यूज है वो आप जी एस थ्री के पार्ट में डाल सकते हैं, साइंस एंड टेक वाले पोर्शन में। तो यहाँ पे एक साइंस, एक नई स्पीशीज Beetle की डिस्कवर की गई है जिसका नाम है ट्रिगोनोप्टेरस कोरोना। तो याद रखिएगा इसका नाम Corona virus पे रखा गया है, ट्रिगोनोप्टेरस कोरोना। और ये कहाँ मिला है? इंडोनेशिया के सुलावेसी आइलैंड में। तो आपको दो चीजें यहाँ से सीखने को मिलती हैं। एक तो आपको जियोग्राफिकल एस्पेक्ट पता चलता है सुलावेसी आइलैंड का कहाँ पर लोकेटेड है, इंडोनेशिया में लोकेटेड है, इंडोनेशियन आइलैंड है। और नाम जो है स्पीशीज का क्या है? Trigonopterus corona. The name of the species is Trigonopterus corona, ये आप याद रख सकते हैं। इसके अलावा याद रखिएगा it is not the only insect species to be named after the pandemic. कभी मान लो यूपीएससी आपसे पूछे कि ये एकमात्र ऐसी स्पीशीज है जो कोरोना के ऊपर रखी गई है, तो ऐसा भी नहीं है। अप्रैल 2021 में एक कैडिस फ्लाई नाम की, कैडिस फ्लाई नाम का स्पीशीज होता है, मॉथ लाइक स्ट्रक्चर होता है, कैडिस फ्लाई बोलते हैं उसको, उसका नाम ढूंढा गया था, उसको ढूंढा गया था कोसोवो के पास, एंड उसका नाम रखा गया था पोटामोफिलेक्स Corona virus, पोटामोफिलेक्स Corona virus उसका नाम रखा गया था। और ये जो है वो ट्रिगोनोप्टेरस कोरोना है, ये Beetle स्पीशीज है, आपको याद रखना this is a beetle species and इसका नाम रखा गया है ट्रिगोनोप्टेरस कोरोना। तो ये भी आप याद रख सकते हैं। तो ये दो चीजें इंपॉर्टेंट थी। और सुलावेसी आइलैंड, उसकी लोकेशन जरूर याद रखिएगा, सुलावेसी आइलैंड कहां पर आपका? इंडोनेशिया में लोकेटेड है।
अगली जो न्यूज़ है वो है skill acquisition and knowledge awareness for livelihood programme. यह है SANKALP प्रोग्राम। इसको आप जीएस टू का पार्ट रखिए, पॉलिसी का पार्ट रखिएगा, क्योंकि ये इंडियन गवर्नमेंट की पॉलिसीज के अंदर इंक्लूडेड है, मिनिस्ट्री इंक्लूडेड है इसमें, तो ये जीएस टू का पार्ट रहेगा। SANKALP स्कीम याद रखिएगा। SANKALP का मतलब क्या है? Skill acquisition and knowledge awareness for livelihood promotion, ठीक है ना। Skill Aquisition, Aquisition मतलब आपको स्किल लेनी है किसके लिए? नॉलेज अवेयरनेस के लिए एंड लाइवलीहुड को प्रमोट करने के लिए। तो अगर आप स्किल्स लेंगे, देखो ब्रेक करना पड़ेगा अगर आपको इस तरीके से फुल फॉर्म्स याद रखने हैं और स्कीम्स के, और आ, जैसे मेंस आंसर राइटिंग हो या Prelims Prelims के जब अटेम्प्ट करने हैं क्वेश्चन, तो आपको ये सारी चीज़ें थोड़ा थोड़ा पता भी होनी चाहिए। तो जैसे SANKALP है उसको ब्रेक करोगे, क्या है SANKALP? SANKALP है मतलब कि Skill Aquisition, दो टर्म याद कर लिया आपने कि एक Skill Aquisition करनी है किसके लिए? For knowledge awareness. SANKALP में के ए क्या है? Knowledge awareness. And for what? Knowledge awareness क्यों करनी है? लाइवलीहुड प्रमोशन के लिए। तो इस तरीके से हमने याद कर लिया। अब मिनिस्ट्री कौन सी है? तो स्किल इन्वॉल्व है तो कौन सी मिनिस्ट्री होगी? देखो प्रोबेबली ये हमेशा लगभग सही होता है, जो आपका कॉमन सेंस होता है ना वो हमेशा सही होता है लगभग। कुछ केसेस में जैसे पेसो का एक केस हो गया है ना, पेट्रोलियम एक्सपोर्ट जो ऑर्गेनाइजेशन है वो उसका थोड़ा सा आपको समझ में नहीं आएगा कि ये कौन सी मिनिस्ट्री के अंदर आएगा, या डिपार्टमेंट ऑफ फार्मास्यूटिकल हो गया, कहीं कई बार यहाँ पे कंफ्यूज हो, कंफ्यूजन हो सकता है, लेकिन मोस्ट ऑफ द केसेस ये सही होता है। जैसे अभी स्किल डेवलपमेंट का है तो ऑब्वियस सी बात है ये ministry of skill development and entrepreneurship के अंदर आएगा। देखो इस साल भी क्वेश्चन आया था, जो क्वेश्चन था इस बार जिसमें ट्राइबल अफेयर्स आंसर था, मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर्स। तो इस तरीके के क्वेश्चन यूपीएससी पूछता है मिनिस्ट्री लेवल वाले, तो स्कीम्स तो याद रखना ही है, थोड़ा सा अपने को उनकी मिनिस्ट्री जरूर याद है। जैसे SANKALP का याद रखना कि अब ये Skill Aquisition का है, क्योंकि वो डायरेक्टली फुल फॉर्म तो देगा नहीं कि आपको याद हो, तो वो SANKALP लिख करके देगा कौन सी मिनिस्ट्री के अंदर आता है SANKALP प्रोग्राम। तो जैसे Skill Aquisition आपको याद है तो आपको याद रखना है कि ministry of skill development and entrepreneurship के अंदर आता है, ठीक है ना। अब ये तीन रिजल्ट एरियाज में काम करता है। पहला है institutional strengthening at the central state and district level, मतलब कि जो इंस्टीट्यूशंस हैं, जो इंस्टीट्यूशंस है काहे के स्किल डेवलपमेंट प्रोवाइड करने के, उनका स्ट्रेंथनिंग करना central state and district level पे। दूसरा quality assurance of skill development programme, मतलब कि जो स्किल डेवलपमेंट प्रोग्राम है उसमें क्वालिटी एश्योरेंस, मतलब कि उसकी जैसे आपने ज्वाइन तो कर लिया किसी इंस्टीट्यूट को फॉर स्किल डेवलपमेंट, मतलब लेकिन अगर वहां पे क्वालिटी अच्छी नहीं है या वहां पे जो पढ़ाने वाला व्यक्ति है वो अच्छा नहीं है, सिखाने वाला व्यक्ति अच्छा नहीं है, तो सिर्फ ज्वाइन करने से भी कुछ नहीं होगा, तो क्वालिटी एश्योरेंस जरूरी है। तीसरा है inclusion of the marginalised population in skill development centre programme.
अब ऐसा भी इंस्टीट्यूशन नहीं होना चाहिए जो मार्जिनलाइज्ड को इंक्लूड ही ना करे, नहीं तो स्किल डेवलपमेंट का मतलब क्या रहेगा कि अगर मार्जिनलाइज्ड उसमें ज्वाइन ही नहीं हो पाएगा तो स्किल डेवलपमेंट का क्या मतलब रहेगा, ठीक है ना। तो ये that is a very important. और इसको असिस्ट करता है इस प्रोग्राम को वर्ल्ड बैंक। ये भी आपको याद रखना है कि ये वर्ल्ड बैंक असिस्टेड प्रोग्राम है। तो ministry of skill development and entrepreneurship तो याद रख ली, लेकिन ये वर्ल्ड बैंक के द्वारा असिस्ट किया जाता है, वो बहुत इंपॉर्टेंट इसका एक, एक पार्ट है, वो भी आप याद रखिएगा, ठीक है ना। So these are the things which are very very important. I hope you got clarity. ये कुछ अलग से थी जो कि बतानी जरूरी थी आप लोगों के लिए, तो मैंने वहां से इसको लिया है, ठीक है। आगे मूव करते हैं। अगली जो न्यूज है वो अब आज की सबसे इंपॉर्टेंट जो न्यूज रहेगी ना, मैं आपको बता रहा हूँ लिटरली, वो है Supreme Court sets up the committee to examine the Pegasus allegations. Pegasus आप सबको पता होना चाहिए कि एक इजरायली कंपनी द्वारा बनाया गया एक स्पाईवेयर है, ठीक है ना, याद रखिएगा ये एक इस इजरायली कंपनी द्वारा बनाया गया एक स्पाईवेयर। अब नाम से ही क्लियर है, स्पाईवेयर क्या करता है, ये स्पाई करने का काम करता है। स्पाई करने का काम करता है मतलब कि ये, अ, मोबाइल फोन्स, जिनके भी मोबाइल फोन्स में जाएगा वहाँ के डिटेल्स को ले लेना, वहाँ पे जो उनकी, अ, चैट्स रहेंगी उनको ले लेना, जो इंपॉर्टेंट, अ, चीज़ें सेव की होंगी, डॉक्यूमेंट सेव किए होंगे, वो सारी चीज़ें को ले लेना। मतलब एक तरीके से इंटरसेप्शन का है ये, अ, स्पाई करने का सॉफ्टवेयर है और इसका बहुत ज़्यादा मिसयूज भी किया जा सकता है। तो इसके काफ़ी एलिगेशंस लगाए गए थे और ये एक, अ, पिटीशन दायर किया गया था सुप्रीम कोर्ट में कि इसकी जड़ तक जाया जाए, क्योंकि ये बहुत ही सीवियर मैटर है। This is a very serious matter for this country and, uh, जो पावर ऑफ द स्टेट है to snoop into the people's sacred private space is not absolute. ये एनवी रामना जी का कहना है, जो honourable chief justice of India है, उनका ये कहना है कि the power of the state to snoop into the people's sacred private space is not at all absolute. Centre के पास या गवर्नमेंट के पास इत-, मतलब एब्सोल्यूट पावर नहीं है कि वो लोगों के इतने प्राइवेट स्पेस में जा सके कि वो उनके डॉक्यूमेंट्स को चेंज कर दें, उनके डॉक्यूमेंट्स को पढ़ सके। देखो, कई बार सर्वेलेंस जरूरी होता है, नो डाउट अबाउट दैट। कई बार सर्वेलेंस, क्योंकि कहीं, कहीं आपको प्रिवेंटिव डिटेंशन का खतरा है, कहीं आपको लग रहा है कि कोई व्यक्ति नुकसान पहुंचा सकता है, obviously you will try to intercept, you will try to find out, you will try to, uh, have some surveillance mechanisms, but absolutely without any evidence, if you are snooping in the in, uh, over the entire population, अगर आप पूरी पॉपुलेशन पे एक साथ स्नूपिंग कर रहे हैं तो that becomes a very severe matter, that becomes a very, that becomes a Orwellian state, and this is what has been mentioned by the N V Ramana also. जो चीफ जस्टिस हैं उन्होंने यही एग्जैक्ट शब्द, मतलब 1984 में, मैंने आप लोगों को कई बार बताया होगा जो मेरी फेवरेट नॉवेल है, अ, अगर आप में से कोई नया है उसको नहीं ज़रूर पता होगा, लेकिन मैंने कई बार बताया कि my favourite novel is 1984 and 1984 को ही कोट किया है कल एनवी रामना जी ने। ही हैज स्टार्टेड द, जो ये, अ, कमेटी बनाने का डिसीजन था, जब उन्होंने स्टार्ट किया तो he started with the Orwellian state only, and ये ऑरवेलियन स्टेट 1984 में मेंशन किया गया। 1984 was written by George Orwell. 1939 में ये बुक लिखी गई थी, अ, जिसका टाइटल रखा गया था 1984 which is becoming reality in 2021। तो आप देख सकते हैं कि कितनी ज्यादा ये ऐसी बुक है कि 1939 में लिखी थी जब टेक्नोलॉजी इतनी थी भी नहीं। He wrote the book, George Orwell की ब्यूटी ये है कि he wrote the book when there was not much technology, surveillance करने के इतने मैकेनिज्म नहीं थे, but then also he gave us the term of big brother, जो आपने सुना होगा कई बार, big brother is watching you, तो बिग ब्रदर का टर्म जो है वो 1984 में जॉर्ज ऑरवेल ने ही दिया था। So he gave us this term in 1939, जबकि सर्वेलेंस इतना ज्यादा वो भी नहीं था तब तो, चलो, अ, पत्र और ये सारी चीजें थी उनको पढ़ा जाता था, लेकिन आज जब टेक्नोलॉजी इतनी ज्यादा है तो दिस ऑरवेलियन स्टेट, जो ऑरवेलियन स्टेट उन्होंने 1984 में मेंशन किया है बुक में, वो आज रियलिटी बनता जा रहा है। And this is what the same N V Ramana has said. N V Ramana ji ने भी यही कहा है कि जो पावर है स्टेट की स्नूप करने की वो एब्सोल्यूट बिल्कुल नहीं है एंड इसकी जड़ तक जाना चाहिए, और इसीलिए उन्होंने जो कमेटी बनाई है, now he has formed a committee, 3 जज bench led by chief justice N V Ramana, उन्होंने एक कमेटी बनाई है और इस कमेटी में जस्टिस रविंद्रन, जस्टिस रविंद्रन रहेंगे, he will be R V Raveendran. ये फॉर्मर सुप्रीम कोर्ट जज थे आर वी रविंद्रन, याद रखिएगा, फॉर्मर सुप्रीम कोर्ट जज R V Raveendran will be heading this committee. इनको असिस्ट करेंगे IPS Alok Joshi, former, uh, IPS, uh, sir, uh, sir Alok Joshi, uh, 1976 batch IPS officer. Then, uh, Sudeep Oberoi जो chairman sub committee international organisation for standardisation है, वो इसमें इनको हेल्प करेंगे, सुदी-, अ, स-, संदीप ओबरॉय, सॉरी संदीप ओबरॉय। एंड इसके अलावा इस कमेटी में जो मेंबर्स रहेंगे वो रहेंगे Naveen Kumar Chaudhary, who is professor cyber security and digital forensics and dean national forensics science university Gandhinagar Gujarat. Then प्र-, अ, Prabhakaran P, professor school of engineering Amrita Vishwa, Vishwa, Vishwa Vidyapeetham. And इसके अलावा Ashwin Anil Gumaste, institute chair associate professor IIT Bombay. तो ये लोग इसके मेंबर रहेंगे। लेकिन R V Raveendran ji, honourable, अ, court of the Supreme Court, former court of the Supreme Court, respected sir Alok Joshi, former IPS officer, 1976 batch. तो ये लोग इनकी uh, वो मेन हेड रहेंगे आरवी रविंद्रन जी, और उसके बाद हेल्प करेंगे सर, ठीक है ना। So all these things are important. I hope you got clarity regarding this. ये काफी इंपॉर्टेंट है और आगे आने वाले पेज में हम बहुत ज्यादा डिटेल में इसको डिस्कस करने वाले हैं कि क्या-क्या जो लॉजिक दिए गए थे एनवी रामना जी के द्वारा, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट इशू है और इसमें जो टर्म्स मिलेंगे वो आपको डायरेक्ट आंसर राइटिंग करनी पड़ेगी, मेंस में डायरेक्टली क्वेश्चन आएगा। और यही जो हमारा प्लान भी रहेगा ना, ये जो हमने नया प्रोग्राम स्टार्ट किया है Current Affairs वाला, उसमें हम इसी तरीके से जब मेंस वाले पार्ट में आएंगे ना तो इसको बिल्कुल इसी तरीके से डिस्कस करेंगे और वो सारी लाइव क्लासेस रहेंगी। Every class will be a live class, उसमें आप लोग का भी इनपुट हो सकता है, आप लोग डिस्कस करना चाहें तो आप डिस्कस भी कर सकते हो। तो इसलिए मैंने इस प्रोग्राम को स्टार्ट किया है ताकि एक ओवरऑल थिंकिंग, एक एटीट्यूड डेवलप हो अपना, एक as a officers level attitude develop हो, ठीक है ना। आगे देखते हैं यहाँ पे और क्या इंपॉर्टेंट न्यूज आइटम्स है। तो अगली न्यूज यहाँ पे India seeks vaccine loan from ADB and AIIB। तो इंडिया जो है वो वैक्सीन लोन सीक कर रहा है फ्रॉम ADB यानी कि Asian Development Bank and AIIB यानी कि एशिया इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक, ठीक है ना। तो यहाँ पे ADB, कल तो मैंने AIIB के बारे में आपको बताया था ना, कल AIIB के बारे में बताया था कि ये कैसे है, इसमें जो हाईएस्ट वेटेज है वो चाइना को दिया गया है, फिर इंडिया का नंबर आता है, दूसरे नंबर पे इंडिया आ जाता है, ठीक है ना। AIIB में तो ऐसा है। AIIB में मैंने कल आपको बताया था कि इसके 100 से ज़्यादा मेंबर्स हैं और सारे मेंबर एशियन नहीं है। ये अगर कभी आपसे बोले कि AIIB में चूंकि एशियन लिखा हुआ है तो सारे मेंबर क्या एशियन है, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। एशिया के अलावा इसमें G20 के भी मेंबर्स हैं, फ्रांस जर्मनी भी इंक्लूडेड है। ये सारी चीज़ें मैंने कल आपको बताई थी, ठीक है ना। I hope you got clarity regarding that. आगे मूव करते हैं थोड़ा, आज के आज जो हम ADB के बारे में बता दूं, ADB बना था आपका 1966 में, 1966 में, 1966 में बना था, 19 दिसंबर को आपका ADB बना था। ये रीजनल डेवलपमेंट बैंक है, इसका हेडक्वार्टर मनीला फिलीपींस में है। The headquarter is in Manila Philippines. And important ये है आपको याद रखना कि इसमें जो हाईएस्ट वोटिंग है वो जापान के पास है, हाईएस्ट वेटेज जापान के पास है, फिर यूएसए का नंबर आता है, that is number 2 USA आता है इसके बाद, ठीक है। इसके बाद आता है आपका पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना, और उसके बाद आता है इंडिया, देन आता है ऑस्ट्रेलिया, ठीक है। तो इसका आप लार्जेस्ट 5 शेयर होल्डर्स याद रखिएगा। पहले पे आता है जापान, दूसरे पे यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका, तीसरे पे आपका आता है चाइना, चौथे पे इंडिया, पांचवें पे ऑस्ट्रेलिया। और इसके भी मेंबर्स जो है वो एशिया के भी हैं एंड आउटसाइड एशिया के भी इसके मेंबर्स हैं, जैसे कि यूएन स्कैप यानी कि United Nations Economic and Social Commission for Asia and the Pacific के भी मेंबर्स इसके अंदर आते हैं।
ये भी आप याद रख सकते हैं कि ये इंटरनेशनल रिलेशन वाली है, तो GS2 का ही पार्ट रहेगी ये न्यूज आइटम भी, तो आप वहां पे इंक्लूड कर सकते हैं। जो दूसरी न्यूज थी वो आपका GS2 as well as GS3 पे है, क्योंकि एक तो वो गवर्नमेंट से भी रिलेटेड है जो स्पाइंग का, का एस्पेक्ट है, एंड जो टेक्नोलॉजिकल एस्पेक्ट है जो स्पाईवेयर है, ये GS3 में आएगा, है ना। तो ये आप याद रखिएगा, उसको GS2 oblique GS3 कर सकते हैं। GS2 में क्योंकि गवर्नमेंट से रिलेशन है, किस तरीके से स्नूपिंग ये गवर्नमेंट का लोगों के साथ क्या रिलेशन है उसको डिपेक्ट करता है। एंड दूसरा जो था उसका एस्पेक्ट वो टेक्नोलॉजिकल एस्पेक्ट है, स्पाईवेयर एंड ऑल, तो उसका, उसका आप देख सकते हैं, ठीक है ना। I hope you got clarity regarding that. अब यहाँ पे ADB की जो वोटिंग है वो भी वेटेड एवरेज से निकाली जाती है, मतलब कि एक कंट्री कितना कंट्रीब्यूट कर रही है ADB के शेयर में, उन सब से निकाला जाता है। ADB का वेटेज भी मैंने आपको बता दिया। I hope you got clarity, आपको समझ में आ गया होगा क्या कैसे क्या है। आगे मूव करते हैं, देखते हैं और क्या इंपॉर्टेंट न्यूज आइटम्स है जिनके बारे में डिस्कस करना है। Editorial पार्ट में आते हैं। पहला Editorial और एक एकमात्र ही आज का अच्छा Editorial है, क्योंकि जो पहला Editorial है, जो लीड Editorial है वो श्रीलंका के ऊपर लिखा गया है, है ना, उसको हम अभी डिस्कस नहीं करेंगे। दूसरा जो था energy cooperation as the backbone of India Russia ties, ये हम डिस्कस करेंगे। यहाँ पे इंपॉर्टेंट है कि जो ऑथर है वो रशियन है, दिमित्री, दिमित्री फ्रोलोव्स्की है। इन्होंने बताया है कि किस तरीके से इंडिया को रशिया की और रशिया को इंडिया की जरूरत है, एंड दोनों ही काफी ज्यादा एक दूसरे के साथ डील कर सकते हैं, बॉन्ड बना सकते हैं, specially in the field of energy cooperation and energy transmission. अब ये जो फील्ड है, देखो यहाँ पे देखो दो इंपॉर्टेंट फील्ड चुनी गई हैं। एक है एनर्जी सिक्योरिटी या एनर्जी कोऑपरेशन जिसको हम बोलते हैं, एनर्जी सिक्योरिटी, एनर्जी कोऑपरेशन। दूसरा है एनर्जी ट्रांजिशन। इंडिया के लिए है ये एस्पेक्ट कि एनर्जी ट्रांजिशन इंडिया करना चाहता है from coal power plants to the green greener technologies and दूसरे जो अल्टरनेट या सब्स्टिट्यूट मैकेनिज्म्स हैं एनर्जी के, उनकी तरफ शिफ्ट करना चाहता है। तो वो करने के लिए इंडिया को बहुत ज्यादा जरूरत पड़ेगी किसकी, रशिया की जरूरत पड़ेगी, and that is what the author says in this article. सबसे पहले ऑथर ने बोला है कि इंडिया एंड रशिया कोऑपरेट कर सकते हैं, और ये कैसे हम जान सकते हैं कि एक दूसरे की अगर ये मदद करें तो जो ग्लोबल एनर्जी मार्केट है वो स्टेबिलिटी भी मिल सकती है, उसको वो स्टेबल हो सकता है, ठीक है ना। अब यहाँ पे ऑथर ने कहा है कि जैसे नेचुरल गैस हो गया आपका, नेचुरल गैस के केस में आप सबको पता है कि <clears throat> रशिया बहुत बड़ा प्रोड्यूसर है और रशिया काफी ज्यादा हेल्प कर सकता है in case of natural gas. अगर आपको नेचुरल गैस में कुछ डील करना है तो रशिया उसमें हेल्प कर सकता है, ठीक है ना। दूसरी चीज यहाँ पे ऑथर ने कहा है कि अगर आपको if you want to go green, मतलब कि आपको ग्रीनर मेथड टेक्नोलॉजीज की तरफ जाना है, जैसे कि आपको सपोज न्यूक्लियर, न्यूक्लियर में आप सबको ऑलरेडी पता होगा कि कुडनकुलम जो प्लांट है इंडिया का, कुडनकुलम न्यूक्लियर पावर प्लांट, वो ऑलरेडी रशिया रन ही है।
वही चीज ऑथर ने कही है कि अगर इंडिया चाहे, इंडिया और रशिया जो है वो आगे और ज्यादा nuclear power plant, nuclear reactors में कोऑपरेट कर सकते हैं। न्यूक्लियर रिएक्टर, न्यूक्लियर पावर का एक्चुअली थोड़ा क्लीनर फॉर्म ऑफ एनर्जी माना जाता है। It's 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 considered a cleaner form of energy and that is what has been mentioned by the author as well, ठीक है ना। अब ऑथर ने कहा है कि अभी कोविड के बाद जो रिकवरी हुई है वो काफी ज्यादा हुई, कोविड के बाद रिकवरी हुई, इकोनॉमी की रिकवरी हुई है, ठीक है ना। ऐसे में एनर्जी की डिमांड बहुत ज्यादा बढ़ेगी एंड चूंकि इंडिया में जो अभी भी मेजर फॉर्म ऑफ एनर्जी है वो कोल पावर्ड है, तो वो, वो क्लाइमेट के इंपैक्ट पहुंचाएगी। तो धीरे धीरे इंडिया को क्या करना पड़ेगा, एनर्जी ट्रांसफॉर्मेशन या एनर्जी ट्रांसमिशन की तरफ जाना पड़ेगा। ये काफी इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट्स हैं, एनर्जी ट्रांसफॉर्मेशन, ट्रांसफॉर्मेशन या एनर्जी ट्रांसमिशन, ठीक है ना। तो ये दोनों की तरफ जाना पड़ेगा, ठीक है। तो अब ये करने के लिए भी आपको किसी की मदद चाहिए जो ऑलरेडी कोई कंट्री स्टैब्लिश्ड हो उस फॉर्म में। तो यहाँ पे भी ऑथर ने कहा है कि रशिया आपकी इस तरह से मदद कर सकता है। और इसमें एक एग्जाम्पल दिया जैसे कि रिलायंस जो है इंडिया का, रिलायंस इंडस्ट्रीज के साथ रशिया की सिबूर कंट्री है, साइबर या सिबूर जो भी आप बोले, तो इंडिया की रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड के साथ रशिया की साइबूर या सिबूर एक कंपनी है which is the largest petrochemical producer, country की लार्जेस्ट पेट्रोकेमिकल प्रोड्यूसर है। उन्होंने क्या किया, जामनगर गुजरात में एक वेंचर स्टैब्लिश किया है, first butyl and halogenated butyl rubber production facility of South Asia. ये इंपॉर्टेंट याद रखेगा। इन्होंने क्या सेटअप किया है जामनगर में, इन्होंने सेटअप किया है जामनगर में पहला, कंट्री का पहला butyl and halogenated butyl rubber production facility of South Asia. पूरे साउथ एशिया की पहली butyl and halogenated butyl rubber production facility of the South Asia. ये 2019 में फैसिलिटी काम करना शुरू किया इसने। First butyl and halogenated butyl rubber production facility है कहाँ की, साउथ एशिया की। एंड 2019 में काम करना शुरू किया, जिसने कि जिससे कि इंडिया जो है उसमें ब्यूटाइल रबर का जो प्रोडक्शन है उसका इंडिया बहुत बड़ा प्रोड्यूसर बन गया। एंड पहले ये पूरी तरीके से इंपोर्ट्स में डिपेंडेंट था ब्यूटाइल रबड़ के, लेकिन अब ये क्या कर रहा है, ये ना केवल प्रोड्यूस कर रहा है अपने लिए बल्कि ये सप्लायर की तरह भी काम कर रहा है। तो इतना ज्यादा मतलब ये प्रोडक्शन हो रहा है because of this power this plant. तो इसी तरीके से हम और ज्यादा एक दूसरे के साथ बूस्ट कर सकते हैं। तो वही है कि यहाँ पे ऑथर ने वही कहा कि अगर हमको energy security, energy transition, energy transformation, energy development, इन तरह के फील्ड्स में डेवलप जाना है तो हम इंडिया रशिया की और रशिया इंडिया की काफी ज्यादा मदद कर सकता है। फिर मैंने आपको न्यूक्लियर का ही बताया कि रिन्यूएबल एनर्जी का भी डेवलपमेंट इंडिया बहुत ज्यादा करना चाहता है, जिसमें कि आप सबको पता है कि 450 गीगावाट्स हम डेवलप करना चाहते हैं 2030 तक, एंड अभी 175 गीगावाट का टारगेट है 2022 तक। तो हमको ये अगर आपको पाना है तो इसके लिए भी हमको कहीं ना कहीं मदद चाहिए ऑफ सम एक्सटर्नल कंट्री, और यहाँ पे भी रशिया हमारी मदद कर सकता है। तो that is what the author says in this article.
ये सारी चीजें हो सकती हैं, ठीक है। और एक और इंपॉर्टेंट चीज है कि यहाँ पे एक रिपोर्ट का नाम है, इसको Prelims के लिए याद रख लेना कि एनर्जी आउटलुक रिपोर्ट जो आती है वो कौन निकालता है, इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी निकालता है। एनर्जी आउटलुक रिपोर्ट कौन निकालता है, इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी निकालता है। तो ये आप Prelims के लिए नोट कर लो, इसमें इस आर्टिकल में था, तो अलग से एक बॉक्स बना करके Prelims का क्या मिलता है, है ना। तो जब हम अपने कोर्स में डिस्कस करेंगे ना Editorials, तो वहां से भी Prelims के हिसाब से न्यूज आइटम्स निकाल लेंगे ना, तो वहां पे आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। और काफी अच्छी अच्छी सोर्सेज से इट्सा हो गया, ईपीडब्ल्यू हो गया, आर्टिकल्स यहाँ से उठाएं, उठाएंगे और उसके बाद अपन उसको डिस्कस करेंगे ताकि एक इंटेलेक्चुअल लेवल का डेवलपमेंट हो, ठीक है। आगे देखें तो यहाँ पे वही वाली बात है कि अभी भी इंडिया की जो एनर्जी है वो कोल सेंट्रिक है, तो उसको भी शिफ्ट करने की जरूरत है towards renewable and other forms, and वो करने के लिए हमको रशिया मदद कर सकता है। तो ओवरऑल ये आर्टिकल था इंडिया और रशिया के एनर्जी कोऑपरेशन में अलग अलग क्या क्या एस्पेक्ट्स हो सकते हैं एनर्जी कोऑपरेशन के इंडिया रशिया के रिलेशन में, वो मैंने आपको बता दिए। जीएस टू का ये आर्टिकल रहेगा, इंटरनेशनल रिलेशन का है आर्टिकल ये, और उसमें इंपॉर्टेंट है इंडिया और रशिया में आप लिख सकते हैं, डायरेक्टली क्वेश्चन आ सकता है कि इंडिया और रशिया के एनर्जी रिलेशन के बारे में आप बताइए, तो वहां पे आप ये सारी चीजें मेंशन कर सकते हैं, ठीक है ना। पेगासस की हम जो बात कर रहे थे वो दूसरे आर्टिकल में, देखो यहाँ जब मैंने जॉर्ज ऑरवेल वाली बात बोली थी ना, देखो यहाँ लिखा है it is telling that the order order begin with a quote from George Orwell's 1984। तो जॉर्ज ऑरवेल का जो नॉवेल है 1984, वहीं से स्टार्ट किया गया था इस पूरे को। आगे अगले पेज में टेंशन मत लो, अगले पेज में हम आ रहे हैं, उसमें एक साथ तीन चार न्यूज आइटम्स अलग अलग हैं, वो सारी हम डिस्कस करेंगे। पहले एक न्यूज देखते हैं, centre wants to keep the birth death database. अब यहां पे एक एक्ट है, registration of birth and death act 1969। सबसे पहले तो आप अपने दिमाग में ये चीज बिल्कुल अच्छे से इनग्रेन कर लो कि एक एक्ट है registration of birth and death act 1969। ऐसी चीजें बिल्कुल पता होनी चाहिए आपको कि इस तरीके के एक्ट एग्जिस्ट करते हैं जहां पे registration of birth and death होता हो, वो एक्ट कौन सा है, 1969 का एक्ट है। अब इसमें एक अमेंडमेंट करने की बात की जा रही है और कहा जा रहा है कि एक चीफ रजिस्ट्रार अपॉइंट किया जाएगा स्टेट गवर्नमेंट द्वारा। क्या होगा, एक चीफ रजिस्ट्रार जो कि अपॉइंट किया जाएगा बाय द स्टेट गवर्नमेंट, वो मेंटेन करेगा एक यूनिफाइड डेटाबेस स्टेट लेवल पे और इंटीग्रेट कर देगा इस डेटा को किसके साथ, रजिस्ट्रार जनरल ऑफ इंडिया के साथ, रजिस्ट्रार जनरल ऑफ इंडिया के डेटा के साथ। तो इनका ये कहना है कि एक तो पहले क्या करो, चीफ रजिस्ट्रार अपॉइंट करो हर स्टेट में। चीफ रजिस्ट्रार जो रहेगा वो स्टेट गवर्नमेंट द्वारा अपॉइंट किया जाएगा। वो क्या करेगा, वो एक यूनिफाइड डेटाबेस बनाएगा इस स्टेट लेवल का, जिसमें बर्थ और डेथ का पूरा रिकॉर्ड रहेगा कि कितने बच्चे कैसे जन्मे, कैसे जो भी एस्पेक्ट्स थे मॉर्टेलिटी के, ये सारी चीजें उसमें इंक्लूड की जाएगी, ठीक है ना। बर्थ एंड डेथ का डेटाबेस बनाया जाएगा, यूनिफाइड डेटाबेस रहेगा, chief registrar appointed by the state government. और फिर ये फाइनली अपने डेटा को मर्ज कर देगा किसके साथ, रजिस्ट्रार जनरल ऑफ इंडिया के साथ, ठीक है ना। That is the thing which is important. अब ये कहा जा रहा है कि अगर एक बार ये हो गया, जैसे ही ये अमेंडमेंट पास हो जाता है, इंप्लीमेंट होता है ये, तो फिर इसी डेटा का यूज किया जाएगा for updating the national population register. तो नेशनल पॉपुलेशन रजिस्टर को फिर अपडेट करने के लिए ये डेटाबेस का यूज किया जाएगा।
That is the thing. अब यहाँ पे ये कह रहे हैं, देखो ये लिखा है कि a new section three A is proposed to be inserted. तो एक्चुअली में प्रपोजल क्या है कि एक सेक्शन थ्री ए करके इंसर्ट कर दिया जाए किस एक्ट में, registration of birth and death act 1969 में, जिसमें कि थ्री ए में ये सारी चीजें रहेंगी। और इसमें क्या बोला है कि इंडिया जो रहेगा वो मेंटेन करेगा क्या, एक database for registered birth and death. जितनी भी रजिस्टर्ड बर्थ है एंड रजिस्टर्ड डेथ है उनके लिए एक डेटाबेस बनाया जाएगा एंड ये बनाया जाएगा with the approval of the central government. This will be formed with the approval of the central government. और इसी के हिसाब से जो पॉपुलेशन रजिस्टर है under the citizenship act of 1959 या इलेक्टोरल रजिस्टर है, इलेक्टोरल रोल्स हैं, इनको भी अपडेट किया जाएगा फ्रॉम दिस डेटा, ठीक है ना। That is the thing which is important. Ration card हो गया, आधार कार्ड हो गया, ये सारी चीजें से अपडेट की जाएंगी, ठीक है ना। तो ये इंपॉर्टेंट चीज थी। पीडीएस शॉप्स में sell the LPG cylinders soon. तो यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट न्यूज आइटम आ रहा है कि एक, एक अभी रिसेंटली एक मीटिंग में ये डिसाइड किया गया है कि जो पीडीएस शॉप्स हैं, यानी कि जो, जो आपका पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम्स था अभी तक, जो कि केवल किसके लिए था बेसिकली, वो था कि जो 80 करोड़ बेनिफिशियरीज हैं उनको फूड ग्रेन्स प्रोवाइड किया जाए under the national food security act. तो पीडीएस शॉप तो आपको पता है ना कि पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन में यही सब है ना, जो केरोसिन हो गया या ज़्यादा से ज़्यादा ये सारी चीज़ें हो गई, ये दिया जाता था यहाँ पे, आपका गेहूं चावल दिया जाता था पीडीएस शॉप्स में। लेकिन अब पीडीएस शॉप्स में 5 किलो तक के एलपीजी सिलेंडर्स भी प्रोवाइड किए जाएंगे, 5 केजी एलपीजी सिलेंडर्स भी प्रोवाइड किए जाएंगे, क्योंकि ऑलरेडी जो पीडीएस शॉप्स हैं उनकी जो वित्तीय हालत है that is not very good, है ना। तो उनको तो थोड़ा फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट बनाने के लिए एंड ये सारी चीज़ें करने के लिए ये किया जा रहा है, है ना। और पेट्रोलियम मिनिस्ट्री जो है, मिनिस्ट्री है, उसके अंतर्गत ये चीज़ रहेगी, मिनिस्ट्री ऑफ नेचुरल गैस, ठीक है, पेट्रोलियम एंड नेचुरल गैस, तो ये इसके अंदर ये काम करेंगे, ठीक है ना। That is the thing which is important. India respects UNCLOS rights. अब अनक्लॉज की बात है, अनक्लॉज आप सबको पता है कि United Nation convention on the law of the sea बोलते हैं। अनक्लॉज क्या है, United Nations convention on the law of the sea बोलते हैं। 1982 का ये कन्वेंशन है और इसने जो है सी को डिवाइड किया था 5 अलग अलग जोन्स में। 5 जोन्स वर देयर जिसमें डिवाइड किया था सी को। पहली है इंटरनल वाटर, दूसरी है टेरिटोरियल सी, तीसरी है कंटीग्यूअस जोन और चौथी है एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन एंड पांचवी है हाई सी, ठीक है ना। तो 5 जोन्स है जिसमें अनक्लॉज ने डिवाइड किया है। पहली है इंटरनल वाटर्स, दूसरी है टेरिटोरियल सी, तीसरी है कंटीग्यूअस जोन, चौथी है एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन एंड पांचवी है हाई सी। अब इसमें सबसे पहले हम देखते हैं बेस लाइन क्या है। बेस लाइन वो लाइन है जहां से सारा मेजरमेंट शुरू होता है। It is the low Water line along the coast as officially recognised by the coastal state. जो कोस्टल स्टेट है वो अपनी जो सबसे इंटरनल बाउंड्री है ना, जो सबसे इंटरनल जहां से वो बोलता है कि हाँ यहाँ से कोस्ट शुरू हो गया है, वो बेस लाइन कहलाती है, है ना। जो कोस्टल स्टेट बता देते हैं ना कि यहाँ से कोस्ट शुरू हो गया है, तो वो इंटरनल आपकी बेस लाइन कहलाती है। अब इंटरनल वाटर्स की अगर हम बात करें तो internal waters are the waters on the landward side of the base line. अब बेस लाइन के लैंडवर्ड साइड जितना भी पानी है वो इंटरनल वाटर्स कहलाता है, ठीक है ना, that is the internal waters. अब इसमें जैसे कि कोई बे हो गया या पोर्ट हो गया या कोई इनलेट हो गई, कोई रिवर हो गई, है ना, जो कि सी से कनेक्शन कर रही हो, तो वो हमारा इंटरनल वाटर हो जाएगा, है ना। और इंटरनल वाटर से कोई भी कंट्री को इनोसेंट पैसेज नहीं है। ये एक इंपॉर्टेंट चीज है कि किसी भी कंट्री को इनोसेंट पैसेज जो है, मतलब कि वो वहां से पास करके निकल सकती है, ऐसा नहीं है, इन, इन, इंटरनल वाटर्स में नहीं है ऐसा, ठीक है ना। ये एक आपको चीज याद रखना है। फिर इसके बाद आता है टेरिटोरियल सी। टेरिटोरियल सी जो है वो आपका एक्सटेंड करता है अप टू 12 नॉटिकल माइल्स, मतलब कि बेसलाइन से 12 नॉटिकल माइल्स तक एक्सटेंड करता है आपका क्या, टेरिटोरियल सी करता है, आ, आ, करता है, ठीक है ना, बेसलाइन से 12 नॉटिकल माइल्स तक, ठीक है ना, ये आपको याद रखना है। और ये इंपॉर्टेंट चीज आपको याद रखना है कि एक नॉटिकल माइल में आपको मतलब 1.85 किलोमीटर के आसपास जो आता है, वन नॉटिकल माइल जो आता है वो कितना आता है, 1.85 किलोमीटर के आसपास आता है। तो one nautical mile is greater than one kilometre, है ना, तो one nautical mile is greater than one kilometre, ठीक है। दूसरी चीज आपको याद रखनी है कि जो कोस्टल स्टेट है उसकी पूरी सॉवरेनिटी रहती है, जुरिस्डिक्शन रहता है अपने टेरिटोरियल वाटर पे, ठीक है ना। तो जो कोस्टल स्टेट है उसके पास पूरी सॉवरेनिटी है, पूरा जुरिस्डिक्शन है अपने टेरिटोरियल वाटर पे। एंड इंपॉर्टेंट और चीज आपको याद रखनी है कि इसके बाद आती है कंटिग्यूअस जोन। तो 12 नॉटिकल माइल तक टेरिटोरियल वाटर था, फिर आता है कंटिग्यूअस जोन, ये आपका आता है 24 नॉटिकल माइल तक, मतलब बेसलाइन से ही 24 नॉटिकल माइल तक आपका कंटिग्यूअस जोन कहलाता है, ठीक है ना, कंटिग्यूअस जोन कहलाता है। इसमें कोस्टल स्टेट के पास राइट है कि वो प्रिवेंट करे और पनिश करे infringement of the fiscal, immigration, sanitary and customary law. तो जो भी इनके कस्टमरी कस्टम्स के लॉ हैं, सैनिटरी लॉ है या इमिग्रेशन लॉ है, अगर वो कोई वायलेट करता है तो यहाँ पे पनिशमेंट देने का पावर कोस्टल स्टेट के पास है। लेकिन इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पे है कि एयर एंड स्पेस राइट्स यहाँ पे नहीं मिलते। टेरिटोरियल वाटर पे तो एयर राइट्स मिलते हैं, लेकिन कंटिग्यूअस जोन में आपको एयर स्पेस राइट्स नहीं मिलते हैं। फिर आता है एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन, जो कि 200 नॉटिकल माइल्स तक एक्सटेंड करता है बेस लाइन से। इंपॉर्टेंट चीज आपको याद रखना है, यहाँ पे सॉवरेनिटी रहती है स्टेट के पास कि वो एक्सप्लोर कर सके, एक्सप्लॉइट कर सके, कंजर्व कर सके अपने नेचुरल रिसोर्सेज को, ये सारी चीजें। लेकिन राइट टू इनोसेंट पैसेज यहाँ पे उनकी परमिशन के साथ रहता है, यहाँ पे ये याद रखना है। और हाई सीज में आपको याद रखना है कि ये बियॉन्ड जो एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन जब जाएंगे आप तो हाई सी आपको मिलेगा। 200 नॉटिकल माइल के बाद जब आप जाएंगे तो आपको हाई सी मिलेगा। अब यहाँ पे पेगासस के बारे में देखो, ये तीन आर्टिकल्स थे जिनको हम जोड़ के अपन पढ़ेंगे, तीनों ही पेगासस के बारे में है। तो सबसे पहले सुप्रीम कोर्ट का जो आर्ग्यूमेंट था वो ये था कि इनडिस्क्रिमिनेट स्पाइंग नहीं की जा सकती, indiscriminate spying can not be allowed in this state. एक जो वेलफेयर स्टेट है, एक तरीके से जो सोशलिस्टिक स्टेट है, वेलफेयर स्टेट है, वहां पे आप ये चीज अलाउ नहीं कर सकते हैं कि स्टेट जो है वो ओमनीपोटेंट बन जाए और इस तरीके से ऑल टाइम सर्वेलेंस चालू कर दे, है ना। ये सब चीजें अगर आपने एक शो नहीं देखा है तो मैं एक रिकमेंड कर सकता हूं आप लोग को शो सर्वेलेंस के ऊपर ये वो शो, वो है person of interest. If you want to see, मतलब आप लोग क्या होता है ना, कई बार कुछ चीजें बहुत ही बहुत लोगों को नहीं पता रहती, बट वो बहुत अच्छी चीज होती है ना। तो मैं आपको ये रिकमेंड कर सकता हूँ, it's a it's one of the masterpieces of present generation. अगर आपने नहीं देखा है तो यू आर मिसिंग समथिंग, मतलब आप देखना चाहेंगे, it is one thing to do before you die. तो person of interest is one such show. लोग इसकी क्वालिटी समझ नहीं पाए, इसको जल्दी बंद करना पड़ा, पांच सीजन में ही बंद हो गया था, लेकिन it's amazing. Five season are there, but after season three it is it is just mind blowing. Every episode, every dialogue, it is just mind blowing, है ना। तो वो बिल्कुल आपको समझा देगा कि सर्वेलेंस स्टेट क्या होता है, and that's that's very very good. तो अगर आपने देखा है तो आप में से जिसने देखा है जरूर बताना मुझे कि आपको कैसा लगा। It is my favourite show, है ना। My favourite book was 1984। Actually पता नहीं क्यों मैंने मैंने ये कोरिलेशन दो तीन दिन पहले ही देखा कि सर्वेलेंस वाली जितनी चीजें वो मेरी फेवरेट लिस्ट में, 1984 is my favourite book and person of interest is my favourite show, इस तरीके की चीजें, है ना। तो ये आई डिडंट न्यू अर्लियर ये, लेकिन अभी रिसेंटली मैंने इसको कोरिलेट किया कि ऐसा कुछ है, there is something like that. यहाँ पे आप देख सकते हैं काफी इंपॉर्टेंट चीजें जो सुप्रीम कोर्ट ने कही। उन्होंने ये भी कहा कि अगर आप इस तरीके से करते हो, सेकंड आर्टिकल में जैसे उन्होंने कहा कि अगर आप ये स्नूपिंग करते हो तो it it gives a chilling effect. Chilling effect क्यों? क्योंकि लोग फिर अपना सेल्फ, यहाँ बहुत इंपॉर्टेंट टर्म मैं आपको बताऊंगा, सेल्फ सेंसरशिप करने लगेंगे। Very important, very important term जो कि आप लिख सकते हैं, सेल्फ सेंसरशिप। सेंसरशिप क्यों? क्योंकि लोग बोलने से कतराने लगेंगे, लोग लिखने से कतराने लगेंगे, लोग किसी को अगर अपना पर्सनल मैसेज ही भेजना है तो वहां पे भी डरने लगेंगे, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है ना, आप घबराओगे कि भाई कोई ना कोई तो पढ़ रहा होगा, तो आप सेल्फ सेंसरशिप करना शुरू कर दोगे। And that is the misfortune of this police state या सर्विलेंस स्टेट जिसको हम बोलते हैं, ठीक है ना। तो that is the thing which is important, ये आप अपने नोट्स में जरूर ऐड कर लेना, ठीक है ना, काफी। और ये चिलिंग इफेक्ट देता है, ये देखो सेल्फ सेंसरशिप वाला कंसेप्ट जो लिखा लिखा हुआ है, and this is a very unfortunate situation जो कि हो जाती है। और मैंने आपको यही बता दी कि एब्सोल्युटली नेसेसरी जब तक ना हो तब तक आप इस तरीके से सर्वेलेंस नहीं कर सकते, स्पाई नहीं कर सकते हो, ठीक है ना। कुछ एक्ट्स हैं इंडिया में जो कि सर्वेलेंस करने की परमिशन देते हैं, जैसे कि टेलीग्राफ एक्ट का सेक्शन फाइव हो गया। सेक्शन फाइव जो है टेलीग्राफ एक्ट का, वो बोलता है वायर टैपिंग के बारे में, उसमें परमिशन दी गई है कि अगर नेशनल, मतलब वही कि नेशनल इंटरेस्ट के नाम पे ही सारी चीजें की जा रही हैं। होम सेक्रेटरी जो है उनकी परमिशन रहती है, होम मिनिस्ट्री की परमिशन रहती है एक, एक तरीके से, और इसके बाद नेशनल इंटरेस्ट के नाम पे किया जाता है। तो टेलीग्राफ एक्ट कब का है? 1885 का है, जो कि वायर टैपिंग के बारे में सेक्शन 5 है। उसी तरीके से इंडियन टेलीग्राफ रूल्स आए थे, जिसमें रूल 419 ए कहता है कि आप डिक्रिप्ट कर सकते हैं इस तरीके से, कौन परमिशन देगा वायर टैपिंग की या इन सब चीज़ों की, तो ये है। फिर इसके अलावा एक और आपका आता है जैसे कि सेक्शन 69 है आईटी एक्ट का, है ना, सेक्शन 69 है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट दो हज़ार, 2000 का सेक्शन 69 है, जो कि ये बोलता है कि आप कंप्यूटर से या इनका इंक्रिप्शन डिक्रिप्शन ये सारी चीजें ओपन कर सकते हो अगर आपको नेशनल इंटरेस्ट के नाम पर, वही वाली सारी चीजें कि सब नेशनल इंटरेस्ट के नाम पे। लेकिन एक और चीज यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट ने बोली कि national security can not be the bugbear. ये एक इंपॉर्टेंट चीज है। सुप्रीम कोर्ट ने जो कही कि नेशनल सिक्योरिटी के नाम पे आप हर समय स्नूपिंग या हर समय इसको जस्टिफाई नहीं कर सकते, you have to give properly reason. And Supreme Court ने यह भी कहा कि हाँ, हम ये मानते हैं कि नेशनल सिक्योरिटी का नाम लेके कई बार जुडिशियल रिव्यू और इन सबसे आप बचते हैं, है ना। This is what the judiciary said, honourable court said कि अगर आ, कई बार जुडिशियल रिव्यू में लिमिटेड उसको रखा जाता है और हम भी इसको लिमिटेड रखते हैं क्योंकि नेशनल सिक्योरिटी का मामला रहता है, तो we also tend to keep it, वो we also tend to keep it light, but आप इसको हमारी कमजोरी नहीं समझ सकते हैं कि नेशनल सिक्योरिटी के नाम पे आप जो भी करेंगे we can allow that. So that is what author says. यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट का कहना था कि नहीं, this is a important thing and we have to go into the depths of this, कि कहीं ऐसा तो नहीं कि जो पावर है वो गवर्नमेंट अपनी पावर को एक्सीड कर रहा हो, बिकॉज यही कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म का मतलब क्या है, you have a limited government. जो कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म का मतलब है कि you have a limited government, मतलब कि government which is limited by the constitution. And यहाँ पे कॉन्स्टिट्यूशन का आर्टिकल 21 आपको right to privacy, right to liberty provide करता है। So you can not go on constantly vehemently मतलब just violating that law. So that is what has been mentioned by the author in this article. I hope you got clarity regarding that. Sweden set to launch time for India drive. अब स्वीडन जो है वो टाइम फॉर इंडिया ड्राइव जो है वो लॉन्च करने वाला है, आ, मतलब कि वो इंडिया के साथ रिलेशन जो है बायलेटरल ट्रेड रिलेशन जो है वो इंप्रूव करना चाहता है, specially in the post Covid era. तो ये एक इंपॉर्टेंट इशू है, आप लिख लीजिएगा इसको, इंटरनेशनल रिलेशन का ही पार्ट है। Sweden time for India campaign launch करने वाला है, जिसमें वो इस तरीके से इंडिया के साथ रिलेशनशिप्स को इंप्रूव करेंगे। तो I hope you got clarity regarding that. Hard line monk to head legal reforms panel in Sri Lanka. अब श्रीलंका में एक लीगल रिफॉर्म्स पैनल बनाया गया है जिसको हेड कौन कर रहा है, इसको हेड कर रहा है गोटबाया राजपक्षा द्वारा सेटअप किया गया है। 13 मेंबर प्रेसिडेंशियल टास्क फोर्स है for one country one law, जो नाम रखा गया है task force for one country one law. इसको चेयर करेंगे गाल गोडेट नाना सारा, याद रखिएगा गाल गोडैट नाना सारा ऑफ द बोडू बाला सेना। तो ये बोडू बाला सेना की बुद्धिस्ट पावर फोर्स के ये हार्ड लाइन मॉन्क हैं गाल गोडेट, ये आपका ज्ञान, अच्छा ज्ञान, ज्ञान, ज्ञान सार जो भी है, ज्ञाना सारा, ज्ञान सार जो भी आप बोल सकते हैं इसको बोल सकते हैं। इतनी अच्छी इंग्लिश नहीं है मेरी कि मैं इस, इसको पढ़ पाऊँ, तो इसको आप जो भी पढ़ पाएंगे, नाना सारा, जी नाना सारा, जो भी आप पढ़ना चाहें, तो गाल गडोट जी नाना सारा या ज्ञान, ज्ञान सारा, ये ज्ञान <laughs> जो भी है। तो मुझे ये नहीं समझ इंग्लिश में अगर ज्ञान को आप जी वाई ए एन लिख सकते हैं, अगर आप जी वाई ए एन लिख सकते हैं, फिर आप उसको पाली में क्यों लिखते हैं, इंग्लिश में पाली क्यों मिलाते हैं, है ना। इंग्लिश में पाली मत मिलाओ यार, या तो पाली में लिख लो या इंग्लिश में लिख लो। इंग्लिश और पाली क्या है, इम्पाली, इम्पाली बोल सकते हैं उसको। तो इस तरीके से इन्होंने इनको ये हेड कर रहे हैं। लेकिन इसमें इशू क्या है, ये एक तरीके से साइमन कमीशन है, श्रीलंका की साइमन कमीशन, इसमें कोई भी तमिल माइनॉरिटी के व्यक्ति या वुमेन को ऐड नहीं किया गया है। तो it's a sort of Simon commission for Sri Lanka आप बोल सकते हैं, जिसमें कोई भी ये है। New Hong Kong law to censor old movies for security breaches. अब यहाँ पे चाइना जो है धीरे धीरे टेक ओवर कर रहा है हांगकांग को, जबकि हांगकांग के लिए माँ कसम खाई थी चाइना ने यूके के सामने। क्या हुआ था देखो, हांगकांग जो था वो तो यूके के पास था। 1997 ने में 1997 में यूके ने दे दिया हांगकांग को चाइना को, लेकिन इससे पहले उन्होंने माँ कसम खिलवाई चाइना से कि आप 50 सालों तक हांगकांग को एक स्पेशल ऑटोनॉमस रीजन यानी कि सार के रूप में रखेंगे, है ना। सार ये वो साले वाला सार नहीं है, है ना, सार, सार यानी स्पेशल ऑटोनॉमस रीजन, तो स्पेशल ऑटोनॉमस रीजन के रूप में रखेंगे और 50 सालों तक का इसमें अनुबंध किया गया था, एक साइन किया गया था, कसम खाई थी उन्होंने और कहा था कि ठीक है हम नहीं करेंगे, लेकिन ये कसम उन्होंने तोड़ दी है। और सड़ी सुपारी वन में डाली सीता जी ने कसम उतारी, ये वाली चीज़ बोल करके चाइना ने क्या किया, कसम उतार दी, ठीक है। अब कसम उतार के उन्होंने हांगकांग को अपने उसके वश में करना शुरू कर दिया है। एंड वहीं में एक नया लॉ है कि कोई भी ऐसी मूवी, पुरानी मूवी जिसको, जो कि चाइना को गलत लाइट में ला रही होगी या सिक्योरिटी सिक्योरिटी ब्रीच का उसका मतलब यही कि चाइना के अगेंस्ट कुछ, कुछ ना बोले कोई, है ना, कोई कुछ नहीं बोलेगा, है ना। तो that is the thing which is there and ये वही चीज़ यहाँ पे मेंशन की गई है इन दिस आर्टिकल कि अब ये लॉ लेकर के आए हैं। तो that is the thing. So that is it for the day. If you like our video please do like it, please do share it and please do share it among your friends. And आप अगर ज्वाइन करना चाहते हैं हमारा प्लान तो जरूर ज्वाइन करिए, be a member of that, that will be very good. That is it for the day. Keep loving us, keep sharing us. Thank you and have a nice day.